दोस्तो दुनिया में किसी भी इंसान के दुआरा फाइनेंशल फ्रीडम हसिल करने के लिए उसकी फाइनेंशल एजुकेशन का मजबूत होना सबसे इंपॉर्टेंट होता है और एक्सपर्ट्स के अगर मानने तो फाइनेंशल एजुकेशन को बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका है किताबे पढ़ना यही बज़ाए कि दुनिया में बहुत से किताबे इसी टॉपिक के ओपर लिखी जाती है और अमेरिकन लेखक रॉबर्ट क्यो साकी के द्वारा लिखी गई रिच डैट पूर डैट नाम की किताब भी दुनिया के उनी किताबों में से एक है जिसे बहुत से लोग लाइफ में अपने गोल एच्यू करने और काम्याभी हासिल करने के लिए पढ़ते हैं तबी तो फाइनेंशल एजूकेशन के मामले में इसको दुनिया का सबसे फेमस किताबों में शामिल किया जाता है और आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको इसी बुक की ही समरी बताने वाले हैं दोस्तो रिच डेट पूर डेट किताब की कहानी लेखक रॉबर्ट क्यो साकी की अपनी खुद की लाइफ स्टोरी पर आधारित है इस किताब में वो अपने दो पिताओं के बारे में लिखते हैं जिनमें एक उनके असली पिता है जिने उन्होंने पूर डेट का टाइटल दिया है दूसरे उनके मूँ बोले पिता है असल में उनके एक दोस्त के पिता है और उनको उन्होंने इस किताब में Rich Dad का टाइटल दिया है दरसल उनके असली पिता बहुती ज़्यादा पढ़े लिखे और Hard Working इंसान है जो की पेशे से एक टीचर होने के साथ ही Financial बहुत कम जोर है इसलिए Robert किताब में उन्हें Poor Dad कहकर बुलाते हैं वहीं दूसरी तरफ उनके मूँ बोले पिता सिर्फ आठवी क्लास तक पढ़े हैं लेकिन Financial Education strong होने की वज़े से वो अपने शहर के सबसे बड़े और सबसे अमीर बिजनेसमेन में शुमार किये जाते हैं इसलिए Robert किताब में उन्हें Rich Dad कहकर बुलाते हैं इस पूरी कहानी में Robert के Rich Dad उन्हें उनकी जिन्दगी के अलग-अलग पढ़ाओ पर 30 साल तक 6 ऐसी अहम सिक्षाय देते हैं जो कि लाइप में काम्याबी हासिल करने, अमीर बनने और हमेशा अमीर बनने रहने के लिए बहुत ही जरूरी होती है और Robert के Rich Dad के द्वारा बताये गए 6 लेसंस, दुनिया के किसी भी इंसान को अमीर और काम्याब बना सकते हैं फिर चाहे वो इंसान कितना ही कम पढ़ा लिखा क्यों ना हो, तो चलिए अब हम Robert के द्वारा लिखे गए उन्ही 6 important and magical लेसंस के बारे में जानते हैं दोस्तों Robert के Rich Dad बताते हैं कि दुनिया के जादातर लोग कई दसकों से एक विशेश तरह के सरकल में फसे हुए हैं और वो इस सरकल को Rat Race कहकर बुलाते हैं दरसल आज दुनिया के जादातर लोगों की जिन्दगी का मकसद सिर्फ अच्छे कॉलेज में पढ़ाई करना, अच्छी नौकरी डूरना, शादी करना और फिर जिन्दगी बर अपने सेलरी से घर और कार जैसे चीजों के लोन भरते रहना ही बन गया है लोगों को इस बात का एसासी नहीं होता कि इस तरह के लाइप में महनत तो सबसे ज़्यादा करते हैं लेकिन उसकी महनत का फायदा किसी और कोई होता है असल में बहुत से लोग इसे रैट रेस का हिस्सा बनकर नाखुश भी होते हैं लेकिन फिर भी अपने मन का डर, लालच और जिम्मेदारियों की वज़े से बे मजबूरी में इसका हिस्सा बने रहते हैं रिच डैट कहते हैं कि इनसान को सबसे पहले तो अपने डर को खतम करके रैट रेस से बाहर निकलना चाहिए और फिर कुछ ऐसा करना चाहिए जिसमें आप पैसे के लिए काम न करें बलकि पैसा आपके लिए काम करें पुरानी काहवत है ना पैसे ही पैसे को खीशता है ठीक उसी तरह आपको भी आपके लाइफ में कुछ ऐसा करने की जरुवत होती है जिसमें कि आपका पैसे ही आपको कमा कर दे दोस्तो दुनिया में आपको ऐसे बहुत से स्पोर्ट्समेन और सेलिब्रिटिस देखने को मिल जाएंगे जो की एक समय तो बहुत अमीर हुआ करते थे लेकिन आज उनके पास कुछ भी नहीं है असल में लोग इस तरह अमीर से गरीब इसलिए हो जाते हैं क्योंकि उनमें फा एसेट्स माना जाता है जबकि उनके अनुसार घर को एसेट्स नहीं बलकि एक लाइबिलिटीज होती है क्योंकि एसेट्स तो वो होता है जो आपके पैसे को समय के साथ साथ और भी जादा बढ़ा कर देता है जबकि घर के मामले में आपको कई साल तक उसकी EMI और लोन चु कमा कर देती है वो कहते हैं कि अमिर बनने के लिए सिर्फ पैसा कमाना ही काफी नहीं होता बलकि पैसे को कमा कर उसे मेंटेन और ग्रो कैसे किया जाए ये सीखना सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट होता है लेसन नमबर थ्री गेट इन यूर बिजनेस एलॉंग विट यूर ज कहते हैं कि दुनिया का कोई भी इंसान अगर चाहे तो अपनी जौब के साथ ही कोई दुसरा काम भी कर सकता है और बिना अपनी जौब को छोड़े को एक नए बिजनेस एंपायर का किंग बन सकता है अब इस बात को समझने के लिए हम दुनिया की सबसे बड़ी फास्ट बिजनेस से लेकिन असल में दोस्तो रेक रॉक का मुख्य बिजनेस फास्ट फूड नहीं बलकि रियल इस्टेट है क्योंकि मैक डॉनल्स के बिजनेस को बड़ा करते करते वे आज पूरी दुनिया के अंदर सबसे बड़े रियल इस्टेट ऑनर बन चुके हैं याने की फा पैसे कमा कर भी दे और दोस्तो इसके लिए राइटर के द्वारा कुछ एक्जामपल भी दिये गये हैं जिन में की बिजनेस शुरू करना, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना, रियल इस्टेट में पैसा लगाना और मुनाफ़ा देने वाली प्रॉपर्टिस को अमीर बनता है, लेसन नमबर फोर, टेकसेस अर फोर, अनली मिडिल क्लास और पॉर्स, दोस्तो इस लेसन में रिजटेट, टेकस के हिस्ट्री बताते हुए ये कहते हैं कि टेकस असल में अमीर और गरीब के बीच मौजूद फर्क को खतम करने के लिए बनाये एक सिस्टम थ यानि शुरुवात में सिर्फ अमीर लोगों पर ही टेकस लगता था, और फिर टेकस के उन पैसों को गरीबू की सुविधाओं में खर्च किया जाता था, लेकिन समय के साथ साथ धीरे धीरे मिडिल और अपर मिडिल क्लास पर भी टेकस लगना शुरू हो गया, और अगर आ अमीर बिजनेसमेन और उद्योग पती, पहले पैसा कमाते हैं, फिर अपने जरूरत और ख्वाइसों को पूरा करने के लिए वो उस पैसे को खर्च करते हैं, और लास्ट में अगर कुछ पैसा बसता है, तो उस पैसे को वो टेकस भरते हैं, जबकि वहीं मिडिल और अपर म चाकरबक, इलॉन मस्क और भारत के अगर बात करें तो धिरुबाई अम्बानी, शिव नडाक, अजीम प्रेम जी, ये कुछ ऐसे नाम हैं, जो कि दुनिया के अंदर एक ऐसा बिजनेस, या फिर ये कहें, कि ऐसा आइडिया लेकर आए, जिसके बारे में इन से पहले किसी न इसलिए कहा जाता है कि इन लोगों ने पैसा कमाया नहीं, बलकि उसको इन्वेंट किया, क्योंकि ये दुनिया में उन चीजों को लेकर आए, जो कि यहाँ पहले से मौजूद नहीं थी, इस तरह से आपको भी सिर्फ पैसे कमाने के बारे में नहीं सोचना है, बलकि पैसे क इन्वेंट करने के बारे में भी सोचना है, लेसन नमबर सिक्स, रिच लेंज अल दर टाइम, और नो हाँ टू सेल देर आइडियास, दोस्तों, अमेरिका में ना जाने कितने ऐसे लोग मौजूद हैं, जो कि मैकडॉनल्स के ही प्राइस में उससे कहीं ज़्यादा बहतर ब पांटेटीस में बेच पाते हैं, जबकि मैकडॉनल्स पूरी दुनिया के अंदर बिना किसी लिमिट के अपने बर्गर बेचता है, असल में इस लास्ट लेसन के जरिये, राइटर हमें ये समझाते हैं कि अमीर इंसान कभी भी नई चीजों और नई स्किल्स को सिखना बन और इसी आदत की वज़े से ही उसको हमेशा ये पता होता है कि अपने प्रोडक्ट और अपने आइडिया को दुनिया में बड़े लेवल पर किस तरह से बेचा जाता है, दोस्तो ये थे रॉबर्ट क्यो साकी के रीच डैट, पुए डैट किताब की 6 लाइफ लेसन, इसे आ ही जाए पारत